सब्सक्राइब कीजिए सेठ जी के नुस्खे चैनल को और इस बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए हमारी लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए, और ये बिल्कुल फ्री है।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल सेठ जी के नुस्खे में। दोस्तों, आज मैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आई हूँ। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक छोटा सा उपाय बताऊंगी, जिसे अगर आप सावन के मंगलवार के दिन करोगे तो हनुमान जी खुद आपकी मुंह मांगी इच्छा पूरी कर देंगे। इसे जानने के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए ताकि आप इस वीडियो का पूरा पूरा फ़ायदा उठा सकें। दोस्तों, आप सावन के महीने में हनुमान जी को खुश करने के लिए जो कुछ भी करोगे तो हनुमान जी आपकी मुंह मांगी इच्छा पूरी कर देंगे, क्योंकि हनुमान जी को शिव जी का ग्यारहवां रुद्र अवतार माना जाता है। इसलिए दोस्तों, अगर सावन के महीने में आप हनुमान जी का कोई उपाय करेंगे तो आपको हनुमान जी के साथ साथ शिवजी जी की भी अनंत कृपा प्राप्त होगी। तो चलिए जानते हैं वो कौन सा उपाय है जिसे मंगलवार के दिन करने से हनुमान जी और शिव जी दोनों की कृपा प्राप्त होती है। दोस्तों, मंगलवार का दिन विशेष रूप से हनुमान जी का दिन माना जाता है। दोस्तों, सावन के मंगलवार के दिन आप जो भी हनुमान जी की पूजा करोगे वो सारी पूजा शिवजी जी की ही मानी जाएगी। तो चलिए जानते हैं उस उपाय के बारे में। दोस्तों, मंगलवार के दिन एक नारियल ले करके उस पर सिंदूर लगा लें और फिर उस पर लाल रंग की मोली से चार बार लपेट लें। अब धूप दीप आदि जलाकर इस नारियल की पूजा करें। दोस्तों, सुबह जब आप अपने घर के मंदिर में पूजा करते हैं वहीं पर आपने ये प्रयोग करना है। वहीं पर एक नारियल रख लें और उस पर सिंदूर लगाकर फिर मोली से चार बार लपेट लें और फिर धूप दीप फूल आदि से इस नारियल की पूजा करें। और इसके बाद किसी सिद्ध हनुमान मंदिर में जाकर उस मंदिर में हनुमान जी के चरणों में ये नारियल चढ़ा दें। दोस्तों, अगर आप ये उपाय करेंगे तो आपके जीवन की सारी बाधाएं दूर हो जाएंगी। लेकिन आपने ये ध्यान रखना है कि महिलाओं को हनुमान जी को स्पर्श नहीं करना है। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आपको हमारी आज की ये जानकारी पसंद आई होगी, तो इसे लाइक कीजिए, फ्रेंड्स में इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और हमारे चैनल सेठ जी के नुस्खे को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारी आने वाली नई वीडियो आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच जाए। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।